Quadratic equation, word problem में Linear equation में भी word problem आता है Quadratic equation में भी word problem आता है Rules for word problem, याद रखो Quadratic equation के अंदर word square आएगा क्या word आएगा? Square, कौन सा square? जो आपने ऐसा power लिखते ना Square, या तो ऐसा word आएगा, area क्या आएगा? area या तो या आएगा, square centimeter square meter या तो square units समझ है? ये सब चीज़े हैं ये तब उन समझ जाने का ये कौन से चेप्टर से? Quadratic equation और Quadratic equation में एक ही variable रहता है जो के x y ने रहता है, linear equation में दो variable आते है Quadratic equation में एक ही variable x फिर times आएगा T-I-M-E-S, क्या आएगा? Thrice आएगा Four times आएगा Five times आएगा and so on है ना? Product आएगा क्या हैगा? Product reciprocal word आएगा reciprocal आएगे समझ है ना? ये सब क्या रहेगा? Quadratic equation reciprocal आएगा, फिर ऐसे भी word आएगे consecutive natural number consecutive even number consecutive odd natural number उन लोग ऐसा भी देश सकते हैं consecutive even natural number मतलब even number consecutive odd natural number मतलब odd number समझे है? natural ऐसे खाली formalities के लोग देते हैं ये सब वर्ड आ जाएगा तो तुम लोग समझ जाने का है कौन से chapter से? quadratic equation और तुम लोग को एक ही variable लेके solve करने का x क्या करने का x दूसरा कभी भी तुम लोग को मालूम पढ़ गया कि ये quadratic equation का word problem है तो तुम लोग को सब में पहले है न comparative statement पे focus करने का कौन सी statement पे? comparative statement जिसके अंदर comparison कर रहे हैं जिसे शारुक खान is more handsome than Salman Khan तो दो जान के इसमें compare करें किसे किसे इसमें शारुक खान और Salman Khan शारुक खान और Salman Khan तो जो भी बाद में आएगा मैंने पहले शारुक खान बोला कि Salman Khan? Salman Khan ने पहले मैंने शारुक खान बोला बाद में बोला Salman Khan तो सल्मान खान को एक्स अजू करेंगे और शारु खान को जो भी एक्स प्लाज जो भी रहेगा वह अजू करेंगे समझें फिलाल मैं बता रहो देखो comparative statement comparative statement ऐसा रहेगा जैसे अब्दुल्ला अब्दुल्ला इस ओल्डर देन अस्जट बाई 15 years अब्दुल्ला इस ओल्डर देन अजट बाई 15 years यह एक comparative statement है यहाँ पे दो जान को compare करें अब्दुल्ला और अजट मैंने क्या बोला जो भी बाद में आएगा उसको हम लोग अजिम करेंगे एक्स और जो पहले आएगा उसको जो भी एक्स प्लस यह एक्स माइनल जो भी समझें तो बाद में कोन आ रहा है अजट कोन आ रहा है अजट है ना तो हम लोग लिखेंगे लेड़ दा एजट आफ यहाँ पर एजट की बात हो रही ना अब्दुलाइज ओलड़ देन अजट बाद 15 यह तो हम लोग लिखेंगे लेड़ दा एजट आजट बी एक्स यह लेड़ दा एजट भी एक्स यह दैरफोर एज ओफ अब्दुलाइज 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 ओफ अब प्लस या माइनस लिखेंगे न तो थोड़ा gap इदा खाली स्पेज छोड़ने का क्या करेंगे खाली स्पेज छोड़ेंगे अधा क्या लिखेंगे प्लस कितना यार 15 years 15 लेकिन अबदुल्ला अगर समझो अबदुल्ला 10 साल का है तो अबदुल्ला कितने साल का हो जाएगा अबदुल्ला कितने साल का हो जाएगा तो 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 अबदुल्ला कितने स X plus 15 years तो तुम्हारे को comparative statement में ये सब ध्यान देने का है समझ है comparative statement में ये सब ध्याने का है rules याद रखो अगर rules समझ में आगे word problem में ordered equation तो सब easy अगर question में आ रहा है is was was will be shall be would be should be ये सब वर्ट आएगे तो इलो को हटा के क्या लिखेंगे is equal to क्या लिखेंगे is equal to ये था rule number one ओके second rule अगर question में आ रहा है less than क्या रहा है less than या तो आ रहा है smaller than क्या रहा है smaller than या तो आ रहा है preced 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 less than आएगा smaller than आएगा या preced आएगा तो quadratic equation में याद रखो less than आएगा smaller than less याने कम smaller याने भी छोटा preced याने पहला तो क्या करेंगे minus क्या करेंगे minus लेकिन पहले थोड़ी space छोड़ेगे थोड़ी space छोड़ेगे फिर लिखेंगे क्या minus क्या लिखेंगे minus इधर मैंने क्या खड़ा थोड़ा space छोड़ा और फिर मैंने क्या लिखा minus इंट्रेस निए यू कैन गो थर्ड रूल जगा कम करो more than more than या greater than या exceed more than greater than exceed यह सब को उने plus की काई की निशानी plus की चाहे plus हो या minus कभी भी ऐसी चीज है आगी लिव सम space और space छोड़ने के बाद क्या लिखेंगे plus क्या लिखेंगे plus more than greater than exceed यह सब आएगा तो क्या करेगे plus precede less than smaller than तो minus but leave some space then you write minus leave some space then you write plus समझ में आ गया rule number three rule number four rule number four अगर question में times हाया times समझ रहा two times हो सकता है three times हो सकता है four times हो सकता है या तो product आएगा क्या हैगा product क्या हैगा product product याने क्या multiply two times हैने two multiply जो भी रिखने गए product भी multiply product भी क्या है multiply twice भी वह इसा ही रेता है twice याने two times है twice याने three times two times three times जो भी आएगा, अगर ट्वाइज आ रहा है तो टू ब्रेकelect कुछ भी लिख दे तो कि के ना अगर थी टाम्स आ रहा है तो थी ब्रेकेट फोर थैम्स आ रहा है फोर ब्रेकेट फाइच़ था रूल्स for identifying equal to minus plus या product या multiply कितना समझ है यह page इत्तम अच्छे से screenshot ले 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 लेना और इसको अच्छे से समझ लेना quadratic equation की पैच्छान दिख गई तो सब में पहले तुम comparative statement देखने का क्या देखने का comparative statement comparative statement में जो भी बाद में हैगा उसको अर्जिम करेंगे x और जो पहले आएगा उसको बाद में अर्जिम करेंगे लेकिन एक ही variable लेके solve करना है x ओके और भी देखो rules खतम नहीं हुआ consecutive number की बाद होती है consecutive term नहीं consecutive terms in ap आता है तो वो ap का chapter है उसकी वीडियो अपने पास है consecutive terms कैसे frame करने का मैंने वीडियो बना लो तो तुम लोग ap का देख लेना हम ap ने करें हम कर रहें quadratic equation consecutive number क्या बता रहा हूँ consecutive number अगर बोलेगे two consecutive natural number two consecutive natural number कैसा identify करेगे two consecutive natural number natural number ना natural number मतलब क्या continuous repeat होना अच्छे लेकिन वो one से लेके ending तक कुछ भी one two three four five six seven eight 19 कुछ भी ने बता मैं जा समझो मैं ले रहा हूँ six seven back to back number है consecutive हुआ consecutive हुआ consecutive हुआ के नहीं consecutive हुआ ना चलो पहला number समझो six है seven कैसे बना पहला number six है ना seven कैसे बना six plus one seven six plus one seven उसी तरीके से consecutive natural number कैसे बनेगे दो consecutive natural number अगा मैंने पहला लिया x तो दूसरा number क्या लेना पड़ेगा जैसे इता six था seven बनाने के लिए क्या करना six plus one तो उसी तरीके से consecutive natural number बनाने का है अगा पहला natural number x लिये तो दूसरा natural number क्या करना पड़ेगा x plus 1 आ गया समझें ये था 2 consecutive natural number अगर तीसरा consecutive natural number बनानेगा तो पहला x, दूसरा x plus 1 और तीसरा रहेगा x plus 2 और 4 consecutive natural number बना रहेगा तो पहला x, दूसरा x plus 1 तीसरा x plus 2 और चौता x plus 3 x plus 3 समझें and so on ये था 2 consecutive natural number अगर मेरे को बनाना है तू, consecutive, even, natural number तुम लोग, natural पे ध्यान मत दो, even, natural number याने, संफ़र even पे ध्यान दो किस पे ध्यान दो, even, even number की सुबहते माल ना, जो 2 के डेबल में आदे 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, जो भी है, मैं संफ़र ले रहा हूँ 6 और 8, क्या लिया मैंने, यह even number है के नहीं, 2 के टेबल में आते हैं न, unit place है, 0, 2, 4, 6, 8 हुआ, तो वो even number है, 6 और 8, संफ़र इदा, पहला number को होने, 6, पहला number को होने, 6, तो 8 कैसे बना, 6 में क्या पहला plus करेंगे, 8 बनेगा, 6 में 2 plus करेंगे, तो 8 बनेगा, consecutive even natural number बन रहा है के नहीं, उसी तरीके से, अगर मैंने पहला consecutive natural number लिया, मैंने x, पहला consecutive even natural number लिया, x, पहला consecutive even natural number लिया, मैंने x, तो दूसरा number बनाने के लिए क्या करेंगे, even के अंदर मैंने क्या करा 2 प्लस करा ना तो क्या करेंगे x केंदा 2 प्लस करो x plus 2 समझे है उसी तरीके से अगर कॉंज यहां गांगे अगर उसी तरीके से consecutive तीन नेच्टरल लंबर बनाने का है consecutive even 3 consecutive even natural number बनाने का तो यह x x plus 2 x plus 4 समझे है चार consecutive even natural बनाने का है x x plus 2 x plus 4 x plus 6 अगर 5 बनाने का है x x plus 2 x plus 4 x plus 6 x plus 8 समझे है न तो यह था two consecutive even natural number कैसे बना formula समझे है ओके अगर आएगा question में two consecutive odd natural number तुम लोग natural पर ध्यान मत दो और डिग्या न ओके ओर के example की सुबनेगे जैसे यह न फिर एक नबऑ चोड़ दो bon 3 3 फिर एक नब़ चोड़ दो 5 फिर एक नबब चोड़ दो 7 फिर एक नबब चोड़ दो 9 फिर एक नबब चोड़ दो, 13, फिर एक नमर छोड़ दो, 15, संजो देखो, consecutive odd natural number, जैसे ये 3 और 5, odd number हुआ, ये 2 के टेबल में नहीं आते हैं, इसके लिए odd number है, पहला number मैंने क्या अजिम कर रहा हूँ, 3, तो दूसरा number क्या रहेगा, 3 में कितना add करेगे, तो 5 आएगा, 2, 3 प्लस 2, 3 प्लस 2 क्या करे कि 3 प्लस 2, 5 हो रहे हैं, तो उसी तरीके से, अगर मैंने पहला number x लिया, consecutive odd number में पहला number x लिया, तो दूसरे में क्या करना पड़ेगा, मैं किसी भी हालत में, 2 add करने का, x प्लस 2, ये बन गया consecutive odd natural number, अगर 3 consecutive odd natural number बनाने का, तो कैसे बनाएंगे, 3, x, x प्लस 2, x प्लस 4, चा दोनों भी same ही आएगा, चाहिए तुम consecutive even natural number लो, या consecutive odd natural number लो, फॉर्मले देखो, same ही बन रहा है, इसी से proof होके मैंने बता दिया, देखो, यहाँ पर even number 6 हेट है, यहाँ पर even odd number 3 है, बहुत अलग है, यह even number है, यह odd number है, लेकिन फॉर्मला दोनों का क्या बन रहा है, same ही बन दोन दर, x, x plus 1, ऐसा लिख देते है, odd number हो साँ जेते है, नई, even number या odd number के लिए तुम लोग यही याद रखो, x, x plus 2, x plus 4, x plus 6, x plus 8, x plus 10, x plus 12, even जैसा ही है, odd का भी, odd जैसा है, odd का भी, even जैसा है, तो यह था consecutive numbers के rule, consecutive numbers के rule, कुछ formula भी याद रखना पढ़ेगा, कुछ, यह दिख राएगा, कुछ formula भी याद रखना पढ़ेगा, तो यहाँ पर formula लिखना, formula, तुम लोग ने 9th standard के अंदर वो करे ले, 9th standard में polynomials करे ले, synthetic division, एक्शल division भी आता है, वो भी करे, उसके अंदर यह formula बनता है, dividend is equal to divisor, multiply by quotient plus remainder, यह ऐसे type का word problem रहेगा, यह ऐसे type का word problem रहेगा, जिसके अंदर या तो divisor देगे, या तो quotient देगे, या तो remainder देगे, या तो dividend देगे, इन में से किसी एक चीज़ को हम लोग को find करने करेगा, अगर ऐसे type का, जिसके अंदर word problem में dividend की बात हो रही है, diviser की बात हो रही, quotient की बात हो रही है, remainder की बात ह upon time speed is equal to distance upon time distance का formula क्या बनेगा distance is equal to speed multiply by time क्या बनेगा speed multiply by time speed multiply by time time का formula क्या बनेगा distance upon speed time का formula क्या बनेगा distance upon speed इनलों फ्रेम करने आजेंगा जैसे speed का formula क्या distance upon time distance का formula क्या बनेगा स्ब्सक्राइब इसे इकल्टू स्पीड रपीजियर अंद टैम स्ब्सक्राइब टॉइज आम गया तुम यह फॉर्मिला भी आएगा एरिया ओफ ट्ररापीजियर चुन एरिया ओफ ट्रैकिसियं इसे पार कि उब trapezium की एक ही parallel side रहती है तो वो एक parallel side को क्या करेंगे plus क्या करेंगे plus multiply by height क्या रहेगा height समझ यह था area of trapezium trapezium देखो ऐसे रेते figure यहाँ देखो यह है trapezium parallel side a b c d यह trapezium है यह b है यह side c d और a b क्या है parallel a b is parallel to c d तो sum of the parallel side का मतलब क्या a b plus c d समझ है और इसका अंदा height भी आती है तो यह height समझो लोग ने इधर दे दिये यह p q p q क्या है height तो multiply by p q समझ है half multiply यह binomial लेना इसके लिए bracket में समझ है आगे समझ में तो area of trapezium का formula भी याद करने लेने का यह सब चीज़े याद रही तो ही तुम लोग को word problem आएगा okay these are the rules for the word problem यह दो page इंतम अच्छे से screenshot ले लेना और अच्छे से याद कर लेना okay अच्छे सी याद कर लेना याला पीज़ी जो मैंने बता है कि रैपिजम की स्वेश्व पर सब्सक्राइब अच्छे सब्सक्राइब टाटा भाइगाई